नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, हमारे देश के रेल बजट को आए हुए तकरीबन तीन दिन से ज़्यादा का समय हो चुका है। दोस्तों, इस बार का जो रेल बजट है काफ़ी सामान्य सा था, वही फंड मिला है जो कि हर साल मिलता है, यानी कि किसी भी प्रकार की विशेष घोषणा इस बार बिहार या फिर देश के लिए नहीं की गई है। जब इस साल का फाइनल रेल बजट आएगा यानी कि जुलाई के महीने में, तब हमें बड़ी बड़ी घोषणाएं देखने को मिल जाएंगी। लेकिन दोस्तों, इस साल बिहार को रेल बजट के बाद कई बड़ी सौगातें मिली है। तकरीबन 10 से ज्यादा नई ट्रेनें बिहार को मिली है इस बार रेल बजट के बाद में, यानी कि 2 फरवरी को। दोस्तों, इन्हीं में से तकरीबन जो दो ट्रेनें हैं वो मिली है जयनगर दरभंगा रेल रूट को। दोस्तों, आज हम इसी पे बात करेंगे कि यहाँ पे जयनगर से कौन सी नई ट्रेन की अनाउंसमेंट हुई है, कब से ये ट्रेन चलेगी। और दोस्तों, इससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके आप अपनी राय भी बताएं कि जयनगर से देश के किस भाग को जोड़ा जाना चाहिए। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे बात करें एक्शन की, तो हमारी रेलवे ने जयनगर से एक नई ट्रेन दी है वाया दरभंगा सीतामढ़ी होते हुए रक्सौल तक के लिए। दोस्तों, इस ट्रेन को जो है वो रेल मिनिस्ट्री की अप्रूवल मिल चुकी है। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे इस ट्रेन की टाइमिंग और इस टाइम के इस ट्रेन के रूट की बात करें तो ये जो ट्रेन है एक डेली ट्रेन होगी जो कि रक्सौल रेलवे स्टेशन से चलने वाली है। शाम के तकरीबन छह बज के चालीस मिनट पे दरभंगा जंक्शन ये ट्रेन पहुंच जाएगी। रात के ग्यारह पचपन पे, बारह बज के पांच मिनट पे ये ट्रेन दरभंगा से खुलेगी। जयनगर रात के तकरीबन ढाई बजे पहुंचेगी। वापसी में ये ट्रेन जयनगर रेलवे स्टेशन से तीन बज के पैंतालीस मिनट सुबह में खुलेगी, पांच पंद्रह में पहुंचेगी दरभंगा, पांच पच्चीस में खुलेगी और रक्सौल रेलवे स्टेशन ये ट्रेन पहुंच जाएगी नौ बज के तीस मिनट पे। ये ट्रेन एक पैसेंजर ट्रेन होने वाली है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ रक्सौल से जोगबनी के लिए भी एक नई ट्रेन की अनाउंसमेंट की गई है। ये दोस्तों, ये जो ट्रेन है वाया सीतामढ़ी, दरभंगा, सकरी, झंझारपुर, ललितग्राम, फॉरबिसगंज होते हुए जोगबनी तक जाएगी। इस दौरान इस ट्रेन का तकरीबन तीन बार लोको रिवर्सल किया जाएगा। सबसे पहले तो सीता ये दरभंगा जंक्शन पे इसका लोको रिवर्सल होगा, उसके बाद यहाँ पे ललितग्राम रेलवे स्टेशन पे होगा और फिर फॉरबिसगंज रेलवे स्टेशन पे लोको रिवर्सल किया जाएगा। जिस, जिस कारण से आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार की ये ट्रेन होगी। ये ट्रेन सप्ताह में दो दिन चलेगी। रक्सौल से ये ट्रेन चलने वाली है सोमवार और गुरुवार को, और वहीं जोगबनी से भी ये ट्रेन सोमवार और गुरुवार को ही चलेगी। दोस्तों, इन दोनों ही ट्रेनों पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही, मिलेंगे साथ। जय हिंद, जय भारत।